नमो नमः, सर्वेभ्यो नमः। आज फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे study capital चैनल में। तो जैसा कि गत वर्षों की भांति इस बार 2025 के बैच के लिए हमारे study capital के सभी कोर्सेस शुरू हो चुके हैं और उनकी कक्षाएं भी शुरू हो चुकी हैं। तो उन्हीं सभी कोर्सेज के अंतर्गत जो MA Sanskrit का कोर्स है उसके लिए हम आपके लिए लाए हैं इस बार MA Sanskrit का 2025 कर्तव्य बैच, जिसमें जुड़कर आप अपने MA Sanskrit की तैयारी अपनी प्रशस्त कर सकते हैं, इतनी मजबूत बना सकते हैं ताकि आप अपने पसंदीदा विश्वविद्यालय में परास्नातक की डिग्री संस्कृत विषय में कर सकें। ठीक, तो उसी MA Sanskrit की कक्षाओं में क्या-क्या विशेषताएं हैं इन कक्षाओं की, और आपको जुड़ना, अगर आप इसमें जुड़ते हैं तो आपको कितने यूनिट पढ़ने हैं और, और उन सब की भूमिका क्या है, ये सब पिछली वीडियो में बताई जा चुकी है, जिसका नाम है सिलेबस एनालिसिस वीडियो। तो उसको आप जाकर, अगर जिसने नहीं देखा है तो आप जाके देखिए और समझिए। हमने आपको उस वीडियो में तीन मुख्य बिंदु बताए थे कि MA Sanskrit क्या है और क्यों करना चाहिए और कैसे करना चाहिए। ठीक, तो अगर किसी कार्य को करने से पहले आपके तीन ऑप्शन यानी तीन बिंदु क्लियर हैं, यानी कि क्या, क्यों, कैसे, तो आप उस कार्य को बहुत अच्छे से कर पाएंगे और आप उस कार्य को पूरी तरीके से जानने के बाद उसमें प्रवृत्त होंगे। ठीक, तो आप उस वीडियो में ये देख सकते हैं कि आपको क्या MA Sanskrit क्या है और क्यों करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। ठीक, उसके बाद आप इसके संपूर्ण पाठ्यक्रम को समझिए उस वीडियो में, और चार इसमें यूनिट हैं यानी चार इकाइयां हैं, और चारों इकाइयों को आप उस वीडियो में समझिए। और उसके बाद अगर आपको लगता है कि आपको अपनी तैयारी के लिए जुड़ना चाहिए तो आप हमारे साथ इस MA Sanskrit की तैयारी को प्रशस्त बनाने के लिए जुड़ सकते हैं। आपका हार्दिक स्वागत है। ठीक, तो आज की इस कक्षा में हम आपके लिए लेकर आए हैं MA Sanskrit के प्रथम इकाई यानी पहले यूनिट के अंतर्गत महाभारत का परिचय। ठीक, तो महाभारतम एक महत्वपूर्ण आर्ष काव्य है। महर्षि महाकवि वेदव्यास जी द्वारा विरचित एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है जो कि आपके पहली इकाई यानी प्रथम यूनिट में लगा हुआ है सिलेबस में, तो इसको आपको कवर करना है। ठीक, तो महाभारतम की क्या-क्या मुख्य बिंदु हैं, महाभारतम से संबंधित क्या-क्या आपको जानना चाहिए, जो कि आप लोग सिलेबस एक बार देखिएगा तो उसमें प्रथम इकाई है जो, उसमें महाभारत में एक ग्रंथ है। इसी प्रकार से प्रथम इकाई हो या दूसरी या तीसरी चौथी, इन सभी इकाइयों की जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं, महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण विषय हैं, वो हम आपके सामने यूट्यूब पर लाते रहेंगे और क्रमशः इसकी वीडियो भी आपके सामने आती रहेगी। तो MA Sanskrit से जुड़ने के लिए आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपकी जो तैयारी है वो आप यहाँ से बेहतर बना सकें, ठीक। तो महाभारतम के अंतर्गत आपके सिलेबस को लेकर क्या-क्या महत्वपूर्ण बिंदु हैं और आपकी परीक्षा को लेकर जो प्रश्न आते हैं वो महाभारत के टॉपिक से किस प्रकार के प्रश्न आते हैं, इन सब विषयों पर आज चर्चा होगी, ठीक। तो सबसे पहले जो महाभारत एक आर्ष काव्य है, इसकी सबसे पहले भूमिका, इसके रचयिता, रचयिता का परिचय और महाभारत के मुख्य 18 जो पर्व हैं, इसमें 18 पर्वों में यह ग्रंथ विभक्त है, विभाजित है। तो उन 18 पर्वों में क्या-क्या विषय वस्तु है, इस वीडियो में संक्षेप में जानने का प्रयास हम आपको करा रहे हैं, तो आप उसको समझिए, ठीक। तो सबसे पहले शुरू करते हैं आज का टॉपिक, तो महाभारतम। अब महाभारत में क्या-क्या मुख्य है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं इनके रचयिता की। तो अगर हमें किसी ग्रंथ को जानना है तो सबसे पहले हम जानेंगे उसके रचयिता को, उसके लेखक को, कि उस महाकाव्य को, उस ग्रंथ को किसने लिखा है, ठीक। क्योंकि जितना प्रश्न ग्रंथ से संबंधित आते हैं उतने ही प्रश्न उसके लेखक से भी संबंधित कभी-कभी आ जाते हैं, ठीक। तो सबसे पहले समझते हैं रचनाकार। तो महाभारतस्य रचनाकारः कः अस्ति? तो महाभारत महाभारतस्य रचनाकारः महर्षि कृष्णद्वैपायन वेदव्यासः अस्ति, ठीक। तो महाभारत के रचनाकार कौन है? व्यासः अस्ति। तो जो महर्षि व्यास हैं इनको कृष्णद्वैपायन वेदव्यास भी कहा जाता है। इनका मुख्य नाम है कृष्णद्वैपायन वेदव्यास और इनको जो वेदव्यास है ये उपाधि है। तो मुख्य नाम क्या हुआ? कृष्णद्वैपायन। मुख्य नाम है कृष्णद्वैपायन और वेदव्यास इनकी उपाधि है। तब जो इनका पूरा नाम है वो बना कृष्णद्वैपायन वेदव्यास और इन्हीं को संक्षेप में क्या कहा गया? महर्षि व्यास। तो कृष्णद्वैपायन वेदव्यास जी इनका पूरा नाम है और व्यास इनको संक्षेप में कहा जाता है। तो ये इनके ही उपाधि और नाम है, ठीक। इसके बाद देखते हैं कि महर्षि व्यासस्य पितुः नाम कः अस्ति। तो महर्षि व्यास के पिताजी का क्या नाम है? तो पाराशर ऋषि ही। तो महर्षि व्यासस्य पितुः कः आसीत्? तो महर्षि व्यासस्य पितुः पराशर ऋषि आसीत। कौन थे या कौन है, ऐसे प्रश्न अगर आए तो पराशर ऋषि जी उनके पिता हैं, ठीक। और उसके बाद माता, माता सत्यवती आसीत। महर्षि व्यासस्य मातृनाम कः आसीत्? सत्यवती। उसके बाद पालन मल्लाहों के राजा दासराज के द्वारा हुआ। ये एक एक्स्ट्रा नॉलेज यानी अतिरिक्त जानकारी है, इसको भी आप मस्तिष्क में बैठा लीजिए। उसके बाद स्वरूप, महाभारत के स्वरूप का वर्णन किया जा रहा है कि महाभारत में क्या है वर्णित है। तो वर्तमान महाभारत में एक लाख श्लोक हैं। कितने श्लोक हैं? एक लाख।
और लाख को संस्कृत में क्या कहते हैं? लक्ष। लाख यानी लक्ष। तो सौ को क्या कहते हैं? शतम। लाख को क्या कहते हैं? लक्ष। तो भाई लक्ष श्लोक हैं इसमें, यानी एक लाख श्लोक हैं, इसलिए महाभारत को लक्ष्य श्लोकी संहिता भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लक्ष्य श्लोकी संहिता, क्योंकि एक लाख श्लोक है इसमें, और लक्ष्य यानी एक लाख और श्लोक यानी श्लोक, तो इसलिए इसको लक्ष्य श्लोकी संहिता भी कहा जाता है। तो कभी बार शायद पिछली बार एक प्रश्न आया था कि लक्ष्य श्लोकी के नाम से कौन सा ग्रंथ जाना जाता है, या फिर किस ग्रंथ का नाम लक्ष्य श्लोकी संहिता है। तो लक्ष्य श्लोकी संहिता कहीं भी लिखा अगर आए तो आपको पहचानना है कि वो महाभारत ही है, क्योंकि उसमें एक लाख श्लोक हैं, इसलिए उसका नाम लक्ष्य श्लोकी संहिता है। ठीक इसी प्रकार रामायण, ठीक इसी प्रकार रामायण को क्या कहा जाता है? चतुर्विंशति सहस्री संहिता, क्योंकि इसमें चौबीस हजार श्लोक हैं। चतुर्विंशति यानी चौबीस, सहस्री यानी हजार, तो चौबीस हजार चतुर्विंशति सहस्री और संहिता यानी ग्रंथ। तो रामायण क्या है? चतुर्विंशति सहस्री संहिता है। ठीक उसी प्रकार महाभारत क्या है? लक्ष्य श्लोकी संहिता है, क्योंकि इसमें एक लाख श्लोक हैं। ठीक, तो आज से ये मान लीजिए कि कहीं भी लक्ष्य श्लोकी कहा जाए तो वहां पर महाभारत की ही बात की जा रही है। ठीक, इसके बाद है अपरनाम। अपरनाम क्या है? अपरनाम है शतसाहस्री संहिता। सत यानी सौ और हजार यानी सहस्त्र, तो सौ हजार कह लीजिए और चाहे एक लाख कह लीजिए, मैथ के अकॉर्डिंग बात तो एक ही है। तो शतसाहस्री संहिता या लक्ष्य श्लोकी संहिता, ये दोनों किसके नाम है? महाभारत के ही नाम है, क्योंकि उसमें एक हजार श्लोक हैं। ठीक, ओ ए, एक लाख श्लोक हैं, तो सौ हजार यानी कि एक लाख और लक्ष्य श्लोकी भी एक लाख, तो एक लाख श्लोक के कारण ही इसके दो नाम पड़े, एक लक्ष्य लक्ष्य श्लोकी और एक सतसाहस्री। तो सौ हजार और एक लाख, ये दोनों किसके नाम है? महाभारत के। तो इनको याद रखिएगा, इस पर मैंने बहुत व्याख्या की, इसको कभी मत भूलिएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब है क्रम। क्रम क्या है? महाभारत का क्रम। तो महाभारत के क्रम में महाभारत जो ग्रंथ लिखा गया वो तीन क्रमों में लिखा गया, तीन क्रमों में लिखा गया, क्योंकि जो बड़े ग्रंथों की रचना होती है वो एकाएक नहीं होती है। छोटे महाकाव्य हो या खंड काव्य हो या गीत काव्य हो या नाटक हो, एक बार कवि ने लिख दिया तो संपूर्ण हो गया। पर महाभारत जैसा बृहद ग्रंथ तीन भागों में लिखा गया। सबसे पहले व्यास जी ने इसको लिखा तो जया, इसका नाम क्या था? जया। और इसीलिए महाभारत का प्राचीन नाम जनरल नॉलेज में कई बार पूछा जाता है तो उसका उत्तर होता है जय संहिता। जय संहिता के नाम से पहले किसको जाना जाता था? महाभारत को। तो महाभारत का वो प्रथम रूप है। प्रथम रूप महाभारत का क्या है? जय संहिता। उसके बाद वैशंपायन जी ने इसका संकलन किया तो जन्मे जया।
जन्मेजय ने मतलब पहले व्यास जी ने वैशंपायन और वैशंपायन जी ने जन्मेजय को, और तब इसका नाम क्या हुआ? भारत। तो पहले नाम हुआ जय, फिर नाम हुआ भारत संहिता यानी भारत। तो जय में कितने थे? अठासी सौ श्लोक, भारत में चौबीस हजार श्लोक। जोड़ते रहिएगा, अगर हम अठासी सौ में चौबीस हजार जोड़ेंगे, यानी कि पहले अठासी सौ श्लोक की जय संहिता, फिर उसमें और इंक्लूड हुए श्लोक और जोड़े गए तो हुए चौबीस हजार श्लोक। तब वो हुई भारत संहिता यानी दूसरा उसका रूप। और तृतीय रूप में जन्मेजय ने जब सौती और सौनक इन्होंने आगे महाभारत के क्रम को बढ़ाया तो महाभारत में एक लाख श्लोक इकट्ठे हुए और तब वो महाभारत ग्रंथ पूर्ण हुआ। तो पहले क्रम में जय संहिता, दूसरे क्रम में भारत संहिता, तीसरे क्रम में महाभारत उसका नाम पूरा होता है और महाभारत ग्रंथ तीन रूपों में अपने पूर्णत्व को प्राप्त होता है और पूरा महाभारत ग्रंथ बनता है। ठीक, अब बात करते हैं महाभारत के रस की। तो सबसे पहले तो आपको रचनाकार, रचनाकार के माता-पिता और महाभारत को क्या कहते हैं। तो अभी हमने पिछले डिजिट में बताया लक्ष्य श्लोकी, शतसाहस्री संहिता, ये दो उसके नाम हैं। उसके बाद तीन क्रमों में इसका निर्माण हुआ है। और रस क्या है? महाभारतम में शांत रस है। प्रश्न आ जाता था, पिछली बार आया था, महाभारतम या महाभारते कह रसास्ति, तो शांत रसास्ति। कौन सा रस है? शांत रस है। महाभारत ग्रंथ है कह रसा अस्ति, शांत रसा अस्ति, शांत रस है। ये आप युद्ध का वर्णन समझकर जिन लोगों के मन में भ्रम हो जाता है कि वीर रस है, पर ऐसा नहीं है। महाभारत में आचार्यों ने शांत रस निर्धारित किया है, ठीक है। युद्ध की वर्णन, उसमें युद्ध का वर्णन है, लेकिन उसमें वीर रस बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। वीर रस उसका अंगी है, यानी उसका अंग है। उसमें वीर रस भी है, शांत रस भी है, श्रृंगार रस भी है, सभी रस हैं, पर प्राधान जब एक रस की बात आएगी तो वह शांत रस माना जाएगा, ठीक है। तो महाभारते कहा रसास्ति, शांत रसास्ति। उसके बाद महाभारते कहा शैली वर्तते, महाभारत में कौन सी शैली है, तो पांचाली शैली है। कई शैलियों में ग्रंथ लिखे जाते हैं, तो जैसे वैदर्भी शैली होती है, पांचाली होती है, गौड़ी होती है, कई होती हैं, तो उसमें पांचाली शैली या पांचाली रीति, ठीक है, रीति और शैली पर्यायवाची हैं। तो पांचाली रीति में क्या है, महाभारत है, रस कौन सा है, शांत रस है, ठीक। तो अगर शांत रस के साथ में वीर रस दिया हो तो उसको बिल्कुल मत लगाइएगा, ठीक है। यहाँ पर बहुत लोग भ्रमित होते हैं, इसलिए बार बार आपको बता रहा हूँ। तो पांचाली, पांचाली क्या थी, द्रौपदी, द्रौपदी को पांचाली कहते थे, तो इसलिए आप याद रख सकते हैं महाभारत में कौन सी शैली है, पांचाली शैली, ठीक। और रस क्या है, शांत रस। आगे बढ़ते हैं।
अब है महाभारत के पंचरत्न, ठीक। महाभारत के मुख्य बिंदुओं में आ, अब हम चर्चा करेंगे महाभारत के पंचरत्नों की। एक जब महाकाव्य होता है, महाग्रंथ होता है, तो उसमें से कुछ मुख्य बिंदु निकल के आते हैं, कुछ विषय सार निकल के आता है। तो इसमें से महाभारत के पांच मुख्य बिंदु हैं, पांच रत्न, ये पांच रत्न कहे जाते हैं, इसलिए इसको संस्कृत में पंचरत्न हम कहते हैं, ठीक। कितने? पांच रत्न। तो महाभारत के पांच रत्न कौन कौन से हैं? विष्णु सहस्त्रनाम, अनुशासन पर्व। महाभारत के अठारह पर्व हैं, तो उसमें से एक अनुशासन पर्व है, उसमें से क्या लिया गया है? विष्णु सहस्त्रनाम लिया गया है। तो भगवान विष्णु के जो सहस्त्र नाम हैं वो कहाँ से लिया गया है? महाभारत से। तो महाभारत का ये एक रत्न है। दूसरा क्या है? अनुगीता। कहाँ से? अश्वमेधिक पर्व से, अश्वमेध पर्व से लिया गया अनुगीता। और तीसरा क्या है? भीष्मस्तवराज। जब भीष्म स्तुति करते हैं भगवान की तो उसको क्या कहा गया? भीष्मस्तवराज। वो तीसरा रत्न है महाभारत का। चौथा भाई क्या है? गजेंद्र मोक्ष। गजेंद्र और ग्राह का वर्णन महाभारत में आता है, तो वहां पर गजेंद्र मोक्ष जो उद्धृत है वो कहां पर है? महाभारत में। तो ये चार महाभारत के रत्न हैं। और पांचवा श्रीमद् भगवत गीता, जो कि सभी लोग जानते हैं कि श्रीमद् भगवत गीता कहाँ से ली गई है? महाभारतम से। तो श्रीमद् भगवत गीता अपने आप में एक ग्रंथ है जो कि आपके चौथे यूनिट के सिलेबस में है, लेकिन वो कहाँ से ली गई है? महाभारत से। तो श्रीमद् भगवत गीता महाभारत का एक अंग है और कहाँ पर है? भीष्म पर्व में। तो श्रीमद् भगवत गीता महाभारते कस्मिन पर्वणि अस्ति, तो किस पर्व में है? तो भीष्म पर्वे, भीष्म पर्व में है। कहाँ से ली गई है श्रीमद् भगवत गीता? भीष्म पर्व से, ठीक। तो ये महाभारत के पंचरत्न हैं भाई, इनको याद रखना है, जो कि मुख्य है परीक्षा की दृष्टि से, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अब महाभारत का जो विभाजन है वो कैसे है? अठारह पर्वों में विभाजन है। जैसे अध्यायों में कोई ग्रंथ विभाजित होता है, कोई सर्गों में विभाजित होता है, तो महाभारत कैसे विभाजित है? अठारह पर्वों में, ठीक। एक पर्व, दो पर्व, ऐसे कर करके अठारह पर्वों में विभाजित है। तो अठारह पर्वों के हम नाम जानते हैं, यानी अठारह अध्याय समझ लीजिए, मन में कुछ भी समझ लीजिए, पर अगर ऑप्शन आएगा तो टिक किसको लगाना है? पर्व को। महाभारत किस शैली में विभाजित है? अध्यायों में नहीं है या अंकों में नहीं है, किस प्रकार है? पर्वों में। तो कितने पर्व हैं? अठारह पर्व। पहले पर्व का नाम है आदि पर्व, दूसरे में है सभा पर्व, तीसरे में वन पर्व, विराट पर्व, उद्योग पर्व, भीष्म पर्व, द्रोण पर्व, कर्ण पर्व, शल्य पर्व, सौप्तिक पर्व, स्त्री पर्व, शांति पर्व, अनुशासन पर्व, अश्वमेध पर्व, आश्रम पर्व, मौसल पर्व, महाप्रस्थान पर्व और स्वर्गारोहण पर्व। ऐसे करके करके अठारह पर्व हैं और इनके आपको नाम क्रमशः याद रखने हैं। कई बार प्रश्न ऐसा आ जाता है कि पर्वों के नाम आप क्रम से लगाइए।
अगर उसमें पाँच पर्वों के नाम दे दिए गए और ए बी सी डी का क्रम दे दिया गया या बी ए सी डी का क्रम दे दिया तो आपको उसमें पहचानना पड़ जाएगा कि भाई इसमें क्रम क्या है। तो इसलिए अगर आप इनको याद करिएगा तो क्रम से याद करिएगा और, और, और आपको याद करने की सरलता कैसे हो सकती है वो हम आपको अभी बता रहे हैं। तो सबसे पहले क्या है? आदि पर्व। आदि क्या है? प्रारंभ। आदि शब्द का अर्थ क्या है? प्रारंभ करना। तो आदि से तात्पर्य क्या है? प्रारंभ का। तो आदि तो पहला है, ये तो बहुत सरल है। उसके बाद अब जिस प्रकार से पांडवों की कहानी आगे बढ़ेगी, समझ लीजिए उसी प्रकार से पर्वों को आगे बढ़ना है। जब पांडव बड़े होते हैं तो वो सब घटना आदि पर्व में घट जाती है, लेकिन जब बड़े होते हैं तो वो सभा एक बुलाई जाती है और सभा में पांडव कौरवों का मिलन होता है, द्यूत क्रीड़ा होती है, जुआ खेला जाता है, तो द्यूत क्रीड़ा के नाम से वो वर्णित है। तो वो सब कहाँ होता है? सभा में। तो ये समझ लीजिए कि जब पांडव बचपन था तो आदि पर्व, बड़े हुए द्यूत क्रीड़ा हुई तो सभा पर्व, और जब वो द्यूत क्रीड़ा में युधिष्ठिर हार जाते हैं तो उन्हें वन जाना पड़ता है। तो, तो उसी प्रकार से जब कहानी आगे बढ़ी तो तीसरा हो गया वन पर्व। ठीक, उसके बाद अज्ञातवास होता है, तो अज्ञातवास में वो कहाँ वास करते हैं? राजा विराट के यहाँ निवास करते हैं। तो राजा विराट के नाम पर विराट पर्व। कहानी और आगे बढ़ती है तो वो अपने किसके लिए? युद्ध के लिए उद्यम करते हैं, उद्योग पर्व। फिर जब युद्ध महाभारत का युद्ध प्रारंभ हो जाता है तो कौरव पक्ष के प्रथम जो सेनापति होते हैं वो कौन होते हैं? पितामह भीष्म होते हैं, पितामह भीष्म। तो जैसे भीष्म सबसे प्रथम अगर सेनापति हैं तो भीष्म पर्व। उसके बाद जब भीष्म सरसैया पर लेट जाते हैं और उनका वध हो जाता है, तब कौन बनता है सेनापति? द्रोण, द्रोणाचार्य। तो द्रोण पर्व। उसके बाद कर्ण बनते हैं तो कर्ण पर्व। इस प्रकार से आप इसका क्रम याद रख सकते हैं। फिर कौन बनता है? शल्य, तो शल्य पर्व। और उसके बाद द्रौपदी के भाई सोते हुए पुत्रों को मारा जाता है, ऐसी घटना है तो सौप्तिक पर्व। फिर स्त्री विलाप है तो स्त्री पर्व। फिर थोड़ा शांति का वर्णन है तो शांति पर्व। फिर अनुशासन पर्व। फिर अश्वमेध यज्ञ करते हैं युधिष्ठिर तो अश्वमेध, अश्वमेध पर्व या अश्वमेधिक पर्व, ये दोनों इसी के नाम है। फिर आश्रमवासिक पर्व। फिर मोशल, मुसल जो एक मौसल से पूरे यादव वंश का विनाश होता है तो मौसल पर्व। फिर वो महाप्रस्थान पर्व और फिर सब स्वर्गारोहण, स्वर्ग के लिए जाते हैं तो स्वर्गारोहण पर्व। इस प्रकार से देखिए अगर आप कहानी याद कर लेंगे महाभारत की तो आप आसानी से अठारह पर्वों का क्रम याद रख पाएँगे और इसको आप प्रश्न को आप जो सही उत्तर होगा उसको चुन पाएँगे। ठीक, अब बात कर लेते हैं सबसे बड़े पर्व की कि सबसे बड़ा पर्व कौन सा है। तो सबसे बड़ा है शांति पर्व। ठीक है, शांति पर्व बारहवां शांति पर्व सबसे बड़ा है। और सबसे छोटा क्या है? महाप्रस्थानिक पर्व। अपने श्लोकों के अनुसार इनका छोटा बड़ा का निर्धारण किया गया है। तो ये भाई सबसे बड़ा है और ये सबसे छोटा है। तो ये सबसे बड़ा है यानी दीर्घतम, और ये सबसे छोटा है यानी लघुतम। ठीक है, तो सबसे बड़ा शांति पर्व और सबसे छोटा महाप्रस्थानिक पर्व। ठीक, अब ये अठारह पर्वों का आप बहुत विश्लेषण किया, आपको इसको ज़रूर याद रखिएगा और इससे संबंधित ताकि कोई भी प्रश्न आपका गलत ना हो पाए। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अब है संक्षिप्त वर्णन। चलिए इस तरफ़ आना ज़्यादा सही रहेगा। संक्षिप्त संक्षिप्त वर्णन क्या है? आदि पर्व और यानी अठारह पर्वों का संक्षिप्त वर्णन किया जा रहा है, इसमें कितने उप पर्व हैं और कितने अध्याय हैं। ठीक, तो एक है आदि पर्व, इसमें 19 उपपर्व दो सौ तैंतीस अध्याय हैं। दूसरा सभा पर्व में 22 उपपर्व इक्यासी अध्याय हैं। तीन है वन पर्व, इसमें 22 उपपर्व हैं और 315 अध्याय हैं। फिर चौथा है विराट पर्व, इसमें पाँच उपपर्व और बहत्तर अध्याय हैं। फिर उद्योग पर्व, इसमें 10 उपपर्व और एक सौ छियानवे अध्याय हैं। फिर भीष्म पर्व, इसमें पाँच उपपर्व और एक सौ छियानवे अध्याय हैं। द्रोण पर्व में आठ उपपर्व और दो सौ दो अध्याय हैं। और कर्ण पर्व में ऐसा कोई उपपर्व नहीं है, ठीक, मात्र छियानवे अध्याय हैं। ठीक, शल्य पर्व में दो पर्व हैं और पैंसठ अध्याय हैं। और अंत में इनकी श्लोक संख्या भी दी गई है। तो अभी तक ऐसा कोई बहुत ज्यादा डीप प्रश्न नहीं आता है श्लोक से संबंधित, लेकिन उपपर्व और अध्याय विशेषतः याद रख लीजिएगा। अब बढ़ते हैं आगे। सौप्तिक पर्व दसवां है, इसमें एक उपपर्व है, अठारह अध्याय हैं। स्त्री पर्व में तीन उपपर्व हैं और सत्ताईस अध्याय हैं। शांति पर्व में तीन उपपर्व हैं, तीन सौ चौसठ अध्याय हैं। अनुशासन पर्व में दो उपपर्व हैं, एक सौ अड़सठ अध्याय हैं। अश्वमेधिक पर्व में बारह अध्याय हैं और आश्रम पर्व में तीन उपपर्व हैं, इकतीस अध्याय हैं। और मौसल पर्व में आठ अध्याय हैं। और जो सबसे छोटा है महाप्रस्थानिक पर्व मात्र तीन अध्याय हैं। ठीक, स्वर्गारोहण में पाँच अध्याय हैं। तो इस प्रकार से इन सभी अठारह पर्वों का विभाजन है और इनकी विषय वस्तु है। तो इसको जरूर याद रखिएगा, अठारह पर्वों का विभाजन की किसमें कितने अध्याय, किसमें कितने पर्व हैं। ठीक, अब विषय को आगे बढ़ाते हैं। अठारह दिन तक युद्ध चला। महाभारत का युद्ध कितने दिन तक चला? अठारह दिन तक चला। और इसमें कितने सेनापति रहे? चार। किसके? कौरव पक्ष के, क्योंकि मरते वही थे, पांडव तो ज़िंदा रहते थे, तो उनका सेनापति तो कोई बदला ही नहीं। तो चार सेनापति किसकी बात की जा रही है? कौरव पक्ष की। पहले भीष्म, दूसरे द्रोणाचार्य, तीसरे कर्ण और चौथे शल्य। ये चार सेनापति रहे हैं। तो भीष्म कब तक रहे हैं? दस दिन तक। और युद्ध दस दिन तक सेनापति कब रहे? भीष्म। दस दिन युद्ध चला, पाँच दिन कौन बने? द्रोणाचार्य। पंद्रह दिन का युद्ध हो गया, दो दिन के लिए कौन बने? कर्ण। पंद्रह दो सत्रह दिन का युद्ध हो गया। और फिर कौन बना? शल्य। तो शल्य के सेनापतित्व में एक दिन का युद्ध चला। तो इस प्रकार से दस पांच पंद्रह दो सत्रह एक अठारह दिन तक युद्ध चला। आपकी कब से है सर? साढ़े छह से?
अच्छा ठीक है, बस दो तीन है पेज। तो अज्ञातवास समय एवं पांडवों के नाम। अब अज्ञातवास के समय में पांडवों के क्या नाम थे, इस पर भी प्रकाश डालते हैं। तो युधिष्ठिर का नाम कंक भी था और वयाद वै, वयादघ्र पद भी प्राप्त होता है। और भीष्म का नाम वल्लभ था और अर्जुन का नाम बृहन्नला था, नकुल का नाम ग्रंथिक था, सहदेव का नाम अरिष्टनेमि था और द्रौपदी सैरंध्री के नाम से जानी जाती थी अज्ञातवास में। ये सब अज्ञातवास के नाम हैं। थोड़ा क्वालिटी बढ़ा के देखिएगा यूट्यूब पर तो स्पष्ट दिखेगा, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं अगले पेज की ओर। तो महाभारत के महत्वपूर्ण आख्यान कौन कौन से हैं? कद्रु और विनीता उपाख्यान, ये बहुत, और शकुंतलोपाख्यान बहुत प्रसिद्ध है। इस पर अभिज्ञान शाकुंतलम महाकाव्य भी लिखा गया कालिदास जी के द्वारा, तो ऐसा ध्यान रखिएगा। शकुंतलोपाख्यान कस्मिन पर्वणि अस्ति, तो आदि पर्वणि, आदि पर्व में है क्या शकुंतलोपाख्यान, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। फिर ययाति, ययाति उपाख्यान है, शिशुपाल उपाख्यान है, मत्स्य उपाख्यान, नल उपाख्यान, शिव्य उपाख्यान, राम उपाख्यान, सावित्री उपाख्यान, अम्बे उपाख्यान, ऐसे कई उपाख्यान हैं, किंतु इसमें जो महत्वपूर्ण है वो क्या है? शकुंतल उपाख्यान और नल उपाख्यान, इनको थोड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। महा, ये थे महाभारत के महत्वपूर्ण उपाख्यान। अब बढ़ते हैं महाकाव्य। तो महाभारत को आधार मानकर और कौन कौन से महाकाव्य लिखे गए हैं? तो शिशुपाल वधम महाकवि माघ द्वारा, नैषधीय चरितम श्रीहर्ष द्वारा और किरातार्जुनीयम महाकवि भारवी द्वारा। तो इन ये जो ये जो तीन है भाई, ये तीन कहाँ किसके हैं? महाभारत को आधार मानकर लिखे गए हैं, महाभारत पर आश्रित ग्रंथ हैं ये। और इन्हीं तीन महाकाव्यों की संज्ञा क्या दी गई है? बृहत्त्रयी। इन तीन ग्रंथों का संग्रह क्या कहलाता है, संकलन क्या कहलाता है? बृहत्त्रयी के नाम से जानते हैं, जिसमें कि शिशुपाल वधम में भाई बीस सर्ग हैं, नैषध में बाईस हैं और किरातार्जुनी में अठारह हैं। तो ये बृहत्त्रयी के नाम से जाने जाते हैं। तीनों ग्रंथ महाभारत पर आधारित हैं, ठीक। और दूत घटोत्कचम, दूत वाक्यम, कर्णभारम, मध्यम व्यायोग, पंचरात्रम, ऊरुभंगम, ये आदि आदि नाटक भी लिखे गए हैं जो कि भास जी के द्वारा हैं, ठीक, दिख रहा है। और अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास जी के द्वारा, वेणी संहारम भट्टनारायण जी के द्वारा, बाल भारतम राजशेखर के द्वारा, ये जितने भी ग्रंथ लिखे गए हैं ये तीन महाकाव्य हैं और ये सब नाटक हैं। तो ये सब किस, किसको आधार मानकर लिखे गए हैं? महाभारत को, ठीक। तो महाभारत आश्रित ग्रंथ हैं ये सब। तो ऐसे कभी-कभी प्रश्न आ जाता है कि महाभारत पर आश्रित ग्रंथ कौन-कौन है, तो ये सब का नाम आपको याद रखना है, ठीक। और उसके बाद है चंपू ग्रंथ। तो नल चंपू, भारत चंपू, पांचाली स्वयंवर चंपू और द्रौपदी परिणय चंपू, ये चार चंपू ग्रंथ हैं जो कि महाभारत पर आश्रित लिखे गए हैं, ठीक। ये इनके सभी के लेखक हैं।
अब बस अंतिम है, एक डिजिट और है, साहित्यिक महत्व। महाभारत का साहित्यिक महत्व समझ लीजिए तो आपने समझ लीजिए महाभारत का मुख्य मुख्य विषय समझ लिया, ठीक। साहित्यिक महत्व महाभारत का क्या है भाई? तो इसमें गुण क्या है? किसी भी महाकाव्य की श्रेष्ठता के लिए उसमें एक गुण होता है, और ये गुण, ये जैसे एक मनुष्य की श्रेष्ठता के लिए उसमें गुण होते हैं ना, ईमानदारी, मधुवासी है और सत्यवादी, ये मनुष्यता के गुण हैं। उसी प्रकार महाकाव्य के भी गुण होते हैं, जैसे ओज, प्रसाद, माधुर्य, ये इसके गुण हैं। किसके? महाभारत के, ठीक। तो रस क्या है महाभारत में? शांत रस है, मुख्य रूप से शांत रस है, और वीर रस और बीभत्स रस उसके अंग हैं, पर वीर रस प्रधान नहीं है, प्रधान क्या है? शांत रस है, ठीक, याद रखना है। रीति आपको पहले भी बताई थी, पांचाली है। अलंकार क्या है इसमें? शब्दालंकार है और अर्थालंकार का मिश्रण है। और छंद क्या है? तो महाभारत का जो मुख्य छंद है अनुष्टुप छंद है, और यत्र तत्र अन्य का भी प्रयोग मिलता है, तो अन्य अन्य भी छंद हैं पर मुख्य रूप से अनुष्टुप है। और भाषा शैली क्या है? सरल है, सुबोध है और प्रभाव उत्पादक है। इस प्रकार से जो महाभारत की शैली है सरल, सुबोध और प्रभावोत्पादक है। तो ये महाभारत का साहित्यिक महत्व है, इसको भी याद रखिएगा। तो समझ लीजिए आज की कक्षा में अगर आपने इतना समझ लिया है तो महाभारत के मुख्य मुख्य बिंदुओं को केवल हम लेकर आए थे ताकि इम्पोर्टेंट बिंदुओं पर, महत्वपूर्ण बिंदुओं पर बात की जा सके। इसके बाद जो महाभारत का और डिटेल का जो सिलेबस है या जो महाभारत का विस्तृत व्याख्यान है, किसी और दिन उसको लेकर भी उपस्थित होंगे, पर जो महाभारत के मुख्य मुख्य बिंदु हैं महाभारत के, आप उनको याद रख लीजिएगा। और महाभारत से दो तीन प्रश्न पीजी संस्कृत में यानी एमए संस्कृत के पेपर में बनते ही बनते हैं, तो इसलिए महत्वपूर्ण आपके लिए, महाभारत आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक। तो यहाँ पर जितना भी चीजें बताएंगी इनको आप लोग याद रखिए, और अगली कक्षा में मिलते हैं, रामायण का विषय हम आपके सामने लेकर आएंगे और महाभारत के अगली कक्षा में और थोड़ा विस्तार से वर्णन करेंगे, ठीक। तो अगली कक्षा में मिलते हैं, और हमारे एमए संस्कृत बैच के लिए अभी भी आप लोग जुड़ सकते हैं और अपने एमए संस्कृत की तैयारी को प्रशस्त बना सकते हैं, ठीक। और अगली कक्षा में मिलते हैं एक नए विषय के साथ, नए उत्साह के साथ। सभी लोग को नमः संस्कृताय, जय हिंद, जय भारत।